मित्र नवश्का पेरावीटर अफ लौ के इस चैनल में मैं आपका मित्र डिटाइट जैज अशोक शर्मा आपका आर्दिक अभिनंदन करता हूँ प्राया लोगों को जीवन में कभी ने कभी कोर्ट में जाना पड़ता है तो civil और criminal दो तरह के मामले होते हैं जा आपको जानना चाहिए civil case में आप जब अपने किसी अधिकार के लिए उसका relief मांगने या अनुदोश मांगने civil court में जाते हैं तो आपको दावा वकिल साब के माध्यम से प्रस्तुत करना पड़ता है ये दावा प्लेंट केलाता है और जो दावा प्रस्तुत करता है वो प्लेंटिफ केलाता है जिसके विरुत प्रस्तुत किया जाता है वो डिफेंडेंट होते हैं प्रतिवादी के रूप में तो वादी और प्रतिवादी के मद्द उस दावे को सिविल कोर्ट में प्रस्तुत कर्णिब जाता है जैसे प्लेंटिफ को वादी प्रतिवादी का जाता और इशूस जो हुते है वाद प्रश्ण जो पॉइंट्स फौर डिटर्मेंशन जीने वाद प्रश्ण ऑडर 14 रूल 5 के अंतर गत होते हैं यह आपको जाना चाहिए अब जहां क्रिमिनल केस का प्रश्ण है क्रिमिनल कोई भी एफाई आर चारो जीरो एफाई आरो या वेक्ति के द्वारा लिखाई गई एफाई आरो उस पर पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है अगर मालो रिपोर्ट नहीं लिखी गई है तो 156 के अंतरगात माईस्टेट कोगिजेंस लेता है CITC के अंतरगात अभी नया कानून आ गया है उसमें भी विवस्ता दी गई है और चार्शीट के लिए जब इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो जाता है तो तीन फॉर्म में वह आरो पत्र के रूप में या अभ्योग पत्र या चालान के रूप में प्रस्तुत किय जाता है नयाले के समझ इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करने के बाद और यदी मामले में सफिशेंट एविदेंस नहीं आई है जैसा कि आरूप पत्र में या किसी उसमें प्रमानित करने के लिए FIR से तो फिर वो खात्मा भी FIR पुलिस खात्मा रिपोर्ट प्रस्तुत मे यदि जूटी रिपोर्ट की गई है तो यह प्रस्तुत की जाती है यह सब मजिस्ट्रेट के समझ प्रस्तुत की जाती है यह चीज़ें आपको जाननी चाहिए तो मैंने इस वीडियो में BNS की अंतरगत और पुराना CPC जो सिविल प्रसीजर कोड़ है उनकी अंतरगत जो व चैनल से समाज के समिवयक्ति योँ के लिए विद्यार्तियों के लिए law pretments जोड़े लोगों को लिए cale Aadhi के लिए Mba के लोगों के लिए सब के लिए चैनल उप्योंगी है चोटे चोटे वीडियो मैंने इस चैनल पर डालेव प्लेलिस्ट में जाहिए अपनी जानकारी बढ़ाई है जैसा मैं कहता हूँ knowledge is power यदि आप विद्या कर पढ़ाई करते रहेंगे ज्यान रखेंगे तो आप शक्तिशाली बनेगे समाज में बैठने उठने लायक होंगे आपकी जानकारी अप्टूडेट रहेगी इन सभी शब्दों के साथ इस वीडियो में यहीं तक फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ एक और अन्रोद मेरी धर्म पत्नी श्रीमती अर्चना शर्मागावी यूट्यूब पर एक चैनल अर्चना अर्टी अपके नाम से उससे भी जुड़िये और नई नई जानकारी उसके वीडियो दे कर लेते रहें दे कर लेते रहें दन्यवाद इस वीडियो में यहीं तक पर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ नमस्कार